तो डियर स्टूडेंट, ये है 2023 और 24 के सेशन का sociology का पूरा का पूरा Model Paper question paper, जो कि हमारे BA 5th semester के छात्र हैं उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है। आप एंड तक जरूर देखते रहिएगा, आपको बहुत सारी जानकारी इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो पहले तो आपको पता चलेगा कि भैया sociology का पेपर किस प्रकार का आ रहा है 2023 और 24 के सेशन में, उसमें क्वेश्चन किस प्रकार के आ रहे हैं और आपके परीक्षा में कौन-कौन से प्रश्न हैं ऐसे जो इस Model Paper से आपकी परीक्षा में आने वाले हैं। तो कुल मिला के ये सब जानकारी मिलेंगी, तो एंड तक बने रहिएगा ताकि आपके एग्जाम में आपको काफ़ी हेल्प मिल सके। ठीक है, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पूरा प्रूफ देख लीजिए, ये इसी वर्ष अभी रिसेंटली में पेपर हुआ है। ठीक है, बी ए पार्ट थर्ड यानी कि 3rd year semester आपका पंचम यानी कि फिफ्थ सेमेस्टर, सब्जेक्ट का नाम है sociology और sociology का फर्स्ट पेपर है। आप सभी को मालूम है कि पर मतलब कि फिफ्थ सेमेस्टर पर सब्जेक्ट के दो पेपर होते हैं, तो ये फर्स्ट पेपर है sociology का जिसका नाम है क्लासिकल सोशियोलॉजिकल थॉट। ठीक है, तो जितने भी क्वेश्चन होंगे इसी से संबंधित होंगे। लगभग लगभग यूनिवर्सिटी में 75 नंबर का पूर्णांक होता है, आप सभी आप जानते ही हैं। पूरी दिशा निर्देश दी गई वो आप पढ़ लेंगे। हम आते हैं मेन क्वेश्चन एंड आंसर पे। ठीक है, क्वेश्चन पे अति लघुत्तरीय के क्वेश्चन है, फिर लघुत्तरीय, फिर दीर्घ उत्तरीय। हो सकता है आपको थोड़ा ब्लर दिख रहा होगा, लेकिन कोई बात नहीं, थोड़ा हम आपको समझा देंगे। लेकिन आपको ध्यान रखना है कि छात्रों के द्वारा पेपर भेजे जाते हैं तो थोड़ा क्लियर कम रहते हैं, आप लोग समझदार समझ गए होंगे। ठीक है, अति लघुत्तरीय का पहला क्वेश्चन इस बार 2023 और 24 के सेशन में sociology का पूछा गया था कि भैया सामाजिक तथ्य क्या है। ध्यान से सुनेंगे, देखिए आप जो वीडियो पे क्लिक करते हैं आपको एक तरीके से कहते हैं आपका जो लक है वो बहुत ही अच्छा है। अच्छा इसलिए है कि आपने सही वीडियो पे क्लिक किया और सही गाइडर्स के पास आप आए हैं। ठीक है, क्योंकि हम आपको बेसिक से पूरे एग्जाम की प्रिपरेशन कराते हैं। ठीक है, शुरू से लेकर लास्ट तक, ताकि आपको इधर उधर भटकने की आवश्यकता ना पड़े। ये वीडियो देख लो, वो देख लो, वहाँ पर पढ़ लो, उनसे पढ़ लो। तो हम एक आप लोगों को पूरा का पूरा पैकेज देते हैं। ठीक है, ताकि आप लोग, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई नहीं पैसे थोड़ी पड़ते आप लोगों को मालूम है। क्वेश्चन आंसर प्रोवाइड करते हैं, Model Paper प्रोवाइड करते हैं, पूरा हम आप लोगों को मटेरियल देते हैं, आप सभी को अच्छे से मालूम है। ध्यान से सुन लिया करें मेरी बातें ताकि आपके लिए वो हेल्पफुल साबित हो सके। ठीक है, तो ये क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, इसको ध्यान रखेंगे। ये नया क्वेश्चन है और एग्जाम में आपके भी आने की संभावना है, तो इसको तुरंत नोट कर लीजिए। नोट कर लीजिए, एक नोटबुक ले लीजिए और पेन ले लीजिए, उसको नोट कर लीजिए क्वेश्चन तुरंत। ठीक है, इस क्वेश्चन को नोट करने के बाद आपको हम अभी बता रहे हैं इसका आंसर कैसे मिलेगा और कहाँ पर मिलेगा, बिल्कुल फ्री में। ठीक है, बता रहे हैं अभी, पहले क्वेश्चन को नोट कर लीजिए। कर लिया। उसके बाद अगला प्रश्न है कि भैया औद्योगिक समाज से आप क्या समझते हैं, इसको भी नोट कर लीजिए, तुरंत नोट कर लीजिए। ओके, अगला प्रश्न है कि अप्रकट प्रकार किसे कहते हैं या फिर अप्रकट प्रकार क्या है और प्रकट प्रकार क्या है। ठीक है, इस दोनों क्वेश्चन को नोट करिए, दोनों को नोट कर लीजिए। ओके, ठीक है, ये क्योंकि ये इसलिए मैं बोल रहा हूँ क्योंकि ये पिछले सालों में कई बार रिपीटेड क्वेश्चन है, इस बार आपकी परीक्षा में आए हुए हैं। ठीक है, आप सभी को नहीं मालूम है तो मैं आपको बता दूँ, जब भी आपका पेपर होता है, ठीक है, तो उसमें जो क्वेश्चन होते हैं वो करीब करीब मान लीजिए पचहत्तर नंबर का जो पूर्णांक होता है तो उसमें करीब करीब तीस से पैंतीस नंबर के जो प्रश्न होते हैं वो पिछले साल के Model Paper से ही आते हैं। ये फैक्ट शायद ही आपको बहुत कम ही मालूम होगा, लेकिन आज जान लीजिए तीस से पैंतीस नंबर के जो प्रश्न है वो पिछले साल के Model Paper से ही लिए जाते हैं, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए पिछले साल आपका फिफ्थ सेमेस्टर का परीक्षा तो हालांकि हुई ही नहीं फिफ्थ सेमेस्टर में, जो फिफ्थ सेमेस्टर है इसी बार से मान लीजिए, क्योंकि इसके पहले तो थर्ड ईयर था, मतलब कि इसमें सेमेस्टर नहीं था, ईयरली वाला सिस्टम था, ठीक है। इस बार से हालांकि first semester second third year था, लेकिन फिफ्थ सेमेस्टर नहीं था, ठीक है। तो इस बार आया, लेकिन ये पिछली बार भी पूछा जा चुका क्वेश्चन थर्ड ईयर में, ध्यान रखेंगे, ओके। अगला प्रश्न है कि भैया आदर्श शून्यता क्या है, ठीक है, ये क्वेश्चन आप इग्नोर कर सकते हैं, बाकी ये भी आया हुआ है क्वेश्चन, ठीक है, इसको भी आप लोग तैयार करें, लेकिन इसके आने की कम उम्मीद है। आदि संरचना है, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन, इस पर जरूर आपको फोकस करना है। आदि संरचना किसे कहते हैं, इसको बोलते हैं सुपर स्ट्रक्चर, ठीक है, ये पॉपुलर क्वेश्चन है, ये आपके सामाजिक संरचना, समाज की संरचना, ऐसे प्रश्न आएगा, ठीक है, सामाजिक संरचना या फिर समाज की संरचना, ये प्रश्न आएगा, इस बात को ध्यान रखेंगे, पॉपुलर क्वेश्चन है, ठीक है। अगला अधोसंरचना, इसको इग्नोर कर सकते हैं बिल्कुल, ठीक है, ओके। और अगला प्रश्न इसी में अति लघुत्तरीय का है कि मध्य क्षेत्रीय सिद्धांत की विशेषताओं का उल्लेख कीजिए, ये इतना महत्वपूर्ण है, इसे इग्नोर कर सकते हैं, ठीक है। करिश्माई सत्ता से आप क्या समझते हैं, इसको भी इग्नोर कर सकते हैं, ये भी इतना महत्वपूर्ण नहीं है, ठीक है। उसके बाद अतिरिक्त मूल्य, ठीक है, ये भी कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, तो लेकिन पढ़ लेंगे तो बेटर ही रहेगा आप लोगों के लिए, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे, ओके। अब नीचे आपको लघु उत्तरीय क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, जो कि हम आपको बता दे रहे हैं, ध्यान से सुनेंगे, ठीक है। अलग अलग यूनिवर्सिटी में अलग अलग सिस्टम होता है कि भैया कोई कहता है कि लघु उत्तरीय पाँच प्रश्न के उत्तर दीजिए, कोई कहता है कि भैया आप छः के दीजिए, कोई कहता है कि तीन ही के दीजिए, ये अलग अलग यूनिवर्सिटी पे डिपेंड करता है, लेकिन क्वेश्चन जो है वो महत्वपूर्ण होते हैं, ठीक है। वीडियो को एंड तक देखते रहिए, भले ही मान लें कि आपको फोटो क्लियर नहीं दिख रहा, लेकिन हम आपको क्वेश्चन समझा दे रहे हैं, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन जो आपके समस्त है, गारंटी वाला क्वेश्चन हमेशा परीक्षा में रिपीटेड होता है, जो कि हमारे एक प्रमुख समाजशास्त्री जिनका नाम है अगस्त काम्टे, ठीक है। इनको काम्टे के नाम पे ज़्यादा लोग जानते हैं, लेकिन इनका पूरा नाम है अगस्त काम्टे, ठीक है। तो अगस्त काम्टे के विज्ञानों के, ठीक है, सन, ठीक है, संस्तरण की व्याख्या कीजिए। तो काम्टे के जो समाजशास्त्र को लेकर कुछ सिद्धांत हैं, कुछ इनके जो नियम है, उसके बारे में आपको तैयार कर लेना है कि समाजशास्त्र की क्या विशेषताएं बताए हैं, समाजशास्त्र की परिभाषा किस प्रकार बताएं हैं, ठीक है, समाजशास्त्र के सिद्धांत को लेकर इन्होंने क्या अपना मत दिया है, इस तरीके के प्रश्न तैयार कर लेंगे अगस्त काम्टे से संबंधित, या फिर आप तैयार कर लेंगे कि अगस्त काम्टे का समाजशास्त्र के क्षेत्र में क्या योगदान रहा है या समाज के क्षेत्र में क्या योगदान रहा, तो आपको पूरी हिस्ट्री मिल जाएगी इनसे संबंधित, तो आप उसमें पढ़ लेंगे तो आपको काफ़ी हेल्प मिल जाएगी, ठीक है। अभी बता रहे हैं उत्तर कैसे आपको मिलेगा सारे प्रश्नों का, ठीक है, ध्यान से देखते रहिए वीडियो। अगला है कि समाजशास्त्र के उद्भव पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। ये क्वेश्चन इतना महत्वपूर्ण है कि मैं आपको क्या ही बताऊँ। समाजशास्त्र की पहले तो आपको समाज के बारे में पढ़ना है, क्योंकि समाज से ही समाजशास्त्र बना है, ठीक है। तो समाजशास्त्र की जो स्टार्टिंग है, उद्भव है, वो कब हुई है, ठीक है, और स्टेप बाय स्टेप उसका विकास हुआ है। उसके विकास होते होते फिर जाने, पहले समाजशास्त्र कोई सब्जेक्ट नहीं था, ठीक है, ठीक है। तो इसके बारे में मैंने डिटेल में एक वीडियो में बता रखा है कि कैसे इसकी स्टार्टिंग हुई, कैसे हुई, कहाँ से इसकी शुरुआत हुई, ठीक है, किस यूनिवर्सिटी से, उसके बारे में पूरी जानकारी है, ठीक है। हालांकि आप गूगल पे भी सर्च कर सकते हैं। तो पहले समाजशास्त्र कोई सब्जेक्ट नहीं हुआ करता था, बाद में सब्जेक्ट बना, उसके बाद धीरे धीरे बच्चों को इसको उनके लेसन में, उनके जो पाठ्यक्रम है, सब्जेक्ट बना दिया गया, तो उनको पढ़ाने जाने लगा, ठीक है। तो ये बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, स्टार्टिंग के बारे में बताना है कि इसकी शुरुआत कैसे हुई समाजशास्त्र की, ठीक है, सब्जेक्ट की, ये है। अगला प्रश्न कह रहा कि मर्टन के प्रकार्यवादी सिद्धांत की आलोचनात्मक व्याख्या कीजिए। ये इतना महत्वपूर्ण है, लेकिन कभी कदार आ जाता है, तो आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन गारंटी वाला, जो कि हमेशा रिपीटेड होता है, इस बार भी रिपीट होगा, इस बात की हम हंड्रेड परसेंट दे रहे हैं गारंटी। जो प्रश्न की हम हंड्रेड परसेंट श्योरिटी बोले वो आएगा ही आएगा। ये प्रश्न कह रहा है कि मैक्स वेबर, जो कि प्रमुख समाजशास्त्री और विद्वान हैं, इन्होंने कहा कि मैक्स वेबर के सामाजिक क्रिया के सिद्धांत की विवेचना कीजिए, यानी कि मैक्स वेबर के अनुसार समाज का प्रोसेस जो है वो किस प्रकार है, किस प्रकार की क्रिया होती है समाज में, और उसके कुछ एक बोलते नहीं कि थ्योरी, सिद्धांत, ठीक है, सिद्धांत के बारे में आपको लिखना है कि इनके अनुसार समाज की जो क्रिया है, समाज के जो सिद्धांत है वो क्या क्या है मैक्स वेबर के अनुसार, ठीक है। तो ये बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, इसको तुरंत नोट डाउन करिए, ये आएगा पक्का, ओके। अगला क्वेश्चन कह रहा है दुर्खीम के अनुसार आत्महत्या के प्रकार पर प्रकार मतलब प्रकारों पर प्रकाश डालिए। ये भी हंड्रेड परसेंट श्योर वाला क्वेश्चन है जो कि फंसेगा ही फंसेगा, इस बात की हम हंड्रेड परसेंट गारंटी दे रहे हैं। अगर नहीं फंसेगा तो कमेंट में आके जो आपकी इच्छा है वो लिख दीजिएगा, हमें पूरा विश्व मतलब कि हम उसको एक्सेप्ट कर लेंगे, लेकिन क्वेश्चन का उत्तर जरूर तैयार करके जाइएगा। दुर्खीम के अनुसार आत्महत्या के प्रकार, पहले तो आपको तैयार कर लेना कि आत्महत्या क्या होती है, इसकी परिभाषा, उसके बाद इसके प्रकार। तो आत्महत्या आप सभी को मालूम कि जो स्वयं से मतलब कि अपने आप को ख़त्म कर लेना ही आत्महत्या होती है, आप सभी को मालूम है। इसके बहुत सारे प्रकार होते हैं, कोई फांसी लगा कर मरता है, कोई नदी में कूद कर मरता है, कोई जल कर मरता है, बहुत सारे टाइप है। और ये क्वेश्चन इस बार ही नहीं, कई बार परीक्षा में रिपीटेड है और सालों साल से आ रहा है, तो इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है, ओके। अगला क्वेश्चन है कि भैया, ठीक है, ये इतना महत्वपूर्ण है इसलिए इसको इग्नोर ही कर दे रहे हैं हम, ठीक है। अगला प्रश्न है कि कार्ल मार्क्स द्वारा प्रतिपादित ऐतिहासिक भौतिकवाद की अवधारणा कीजिए। बहुत ही पॉपुलर, हंड्रेड परसेंट आने की उम्मीद है इस प्रश्न की, हंड्रेड परसेंट आएगा भी। जो हमारे प्रमुख समाजशास्त्री प्रमुख विद्वान हैं जिनका नाम है कार्ल मार्क्स, इनके द्वारा प्रतिपादित जो ऐतिहासिक भौतिकवाद के बारे में आपको लिखना है, नोट कर लीजिए, ये भी आएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि सावयवी एकता से आप क्या समझते हैं, ये भी पॉपुलर क्वेश्चन कई बार आ चुका है, इसको भी आप तैयार कर लेंगे, ठीक है। तो इस प्रकार आपको लघु उत्तरीय क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। अब हम आ जाएंगे दीर्घ उत्तरीय की ओर। दीर्घ उत्तरीय में पहला ही क्वेश्चन बहुत ही पॉपुलर कि हमारे जो प्रमुख समाजशास्त्री विद्वान है जिनका नाम है कार्ल मार्क्स कि वर्ग एवं वर्ग संघर्ष सिद्धांत की आलोचनात्मक मूल्यांकन कीजिए। कार्ल मार्क्स से जुड़े एक दो प्रश्न परीक्षा में देखने को मिलेंगे जो कि आपके समाज से संबंधित होंगे, समाजशास्त्र से संबंधित होंगे, इस बात को ध्यान रखेंगे, ये भी पॉपुलर क्वेश्चन है, ठीक है।
अगला है कि प्रत्यात्मक अंतक्रियावाद क्या है? प्रत्या, ठीक है, प्रत्यात्मक अंतक्रियावाद में मीड के योगदान की परीक्षण कीजिए, ठीक है। ये इतना महत्वपूर्ण नहीं है, आप चाहे तो पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। अगला बहुत ही पॉपुलर टॉप लेवल का क्वेश्चन, कई बार परीक्षा में रिपीटेड है, इस बार भी आएगा, गारंटी वाला क्वेश्चन, हंड्रेड परसेंट श्योर के पास, श्योर के साथ मैं बोल रहा हूँ कि आएगा ही आएगा, क्योंकि ये पिछले सालों में एक बार भी छूटने वाला क्वेश्चन नहीं, हमेशा आया है, ठीक है। दुर्खीम के सामाजिक तथ्य के सिद्धांत की व्याख्या कीजिए, या दुर्खीम के सामाजिक या फिर समाजशास्त्र के जो तथ्य हैं फिर सिद्धांत है उसके बारे में वर्णन कीजिए। कई बार रिपीटेड है तो इस बार भी आएगा, हंड्रेड परसेंट श्योर से जरूर तैयार करके जाएंगे, इसकी हम गारंटी दे रहे हैं, ठीक है। ओके, समझ में आ गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है भैया टॉकॉट पार्सन्स के सामाजिक क्रिया सिद्धांत की व्याख्या। ये क्वेश्चन आ भी सकता नहीं भी आ सकता, क्योंकि ये कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता। ओके, समझ गए। तो ये इस प्रकार का Model Paper question paper आपको आपकी परीक्षा जब होगी तो उसमें देखने को मिलेगा। और इसमें से जो जो मैंने क्वेश्चन बताए हैं उन प्रश्नों को नोट कर लिए हैं आप लोग ने किया, उसके बाद उन सभी का उत्तर आपके पास क्वेश्चन बैंक है, है नहीं है, सीरीज है, है कि नहीं, नहीं है, कोई बात नहीं, गूगल पे जाइए, वहाँ पर सभी प्रश्नों का उत्तर तैयार कर लीजिए जो जो मैंने आपको बताए हैं, और इतने ही तैयार कर लेंगे तो आपको काफ़ी हेल्प मिल जाएगी। बाकी मैं आपको बता दूं कि हमारे इस चैनल success2u पर हर सब्जेक्ट की महासंग्राम वीडियो प्लस उसकी पीडीएफ है। जो छात्र इस वीडियो को अंत तक देखे हैं वो हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए Telegram व्हाट्सएप पे मैसेज करके BA 5th semester के sociology का 1st paper का महासंग्राम वीडियो प्लस पीडीएफ लेके तैयार कर लेंगे। 80% प्रश्न वहीं से आएंगे परीक्षा में हमारी महासंग्राम से। बाकी इसमें देखिए भी क्वेश्चन आप तैयार कर सकते हैं, ठीक है। बाकी कोई क्वेश्चन है तो आप हमसे ज़रूर पूछ सकते हैं, हम उसका रिप्लाई देने की कोशिश करते ही हैं। आप सभी को मालूम है कि हम आपको सबको रिप्लाई देते हैं व्हाट्सएप पे। और मिलते हैं एक और नई वीडियो में। जय हिंद।